इसरावस्ति के संयुक जिला आस्पताल में आज एक प्रसोग के लिए आई महिला का प्रसोग के वाद उसकी मौथ हो गए मौथ के वाद लगभग एक घंटे तक सो को बाहर निकानने के लिए इस्टेचर तक परजिनों को नहीं मिल पाया आपको वताते चले कि नाराज पर जिनों ने चिक कसकों पर लापरवाही बरतने वापैसा लेने का आरोप लगाते हुए जिला आस्पताल में जम कर हंगामा काटा और वहीं बेटी के जन्म के बाद महिला की हालत बिकरने लगी इस पर पर जिनों ने स्टाप से संपर किया और वहां महजूद स्टाप ने बताया कि दर्द का अंजेसन लगा दिया है बार बार डिश्टर मत करो बाहर निकलो थोड़ी देर में आराम मिल जाएगा इसके बाद परिवार के लोगों को डिलोरी रूम से बाहर कर दिया गया और दो पहर करीब बारा वजे महिला की मौत होगई मौत के बाद करीब एक घंटे तक सो को बाहर ले जाने के लिए परजनों को श्टे चर तक मोहिया नहीं हो पाया इससे नाराज होकर परजिनों ने आस्पताल परसद में जमकर हंगामा गटा, परिवार के लोगों ने आरोप लगाया कि शिकसक वाइश टाप द्वारा पैसा भी लिया गया, इसके बाजूद उचित देखभाल ना करने से महला की मौत हो गई जिनकी मौत हो आपके कौन लगती है? हमारी मामी है, कहां के रहने वाले आप लोग है? हम खरकईया से हमारी मामी असरबनगर से है, क्या हुआ? यह सुबा डिलेवरी हुआ, डिलेवरी में भी रूपया लिया गया है, हमें नहीं पता है कितना हम सुबा नहीं थे, हम बाद में दिलेवरी में रुपय दिया गया है अप्र ठीक ठाइब बताए गये तो मैं ने बोला यह क्या है वह अंदर है यह बताई फिर एक नर्स से बोली जाकर सुई दर्दी की लगा दी जो दर्दी की सुई लगाई फिर थोड़ी देर बात गये कि दिक्कत है पर असानी सगर है चल कैसे मोत हुई अच्छा आपके मामी कहा के रहने वाली है असरफ नगाता जो बच्चा हुआ वो कैसा है बच्चा भी अक्सीजन में लगा हंदर जाने नहीं देते हैं उसमें भी इलाज चल लही थी तो यह परसो तो फिरी होता रूपय कोन डिमान कर रहा था पता नहीं किसले रूपया लेते हैं यहां है अधुल्याव दूने जाब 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 जाए है